नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD 2024 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है, पीईटी की बात करेंगे जिसमें आठ गुना अभ्यर्थी वैकेंसीज के पास किए जाने वाले हैं। ये बात कर रहा हूँ आंसर की आने के बाद SSC GD की लगभग सभी स्टेट की अपन मेल कैंडिडेट की कट ऑफ जानने वाले हैं, तो अंत तक बने रहना है क्योंकि यहाँ पर अपन बात करेंगे लॉजिकल डाटा का रहेगा ही रहेगा। डाटा के साथ साथ जो लॉजिक यहाँ पर लगाने वाला हूँ वो एक तो वैकेंसीज का लगाने वाला हूँ, तुलना करेंगे अपन 2022 की वैकेंसीज से, 2022 की कट ऑफ से, और 2024 में क्या बदलाव आया है, कितना कंपटीशन बढ़ा है, कितना क्या पेपर का लेवल था और नेगेटिव मार्किंग से कितने मार्क्स का इफेक्ट पड़ेगा, इन सारे पॉइंट को अपन डाटा के साथ इंक्लूड करते हुए एक फॉर्मूला बनाएंगे और उसके आधार पर प्रीवियस ईयर कट ऑफ 2022 का, जिसका एग्जाम जनवरी 2023 में हुआ था, जो एक साल हुआ है, उससे बेहतर ढंग से तुलना करते हुए आपको मैं विशेषकर जो हिंदी भाषी वाले स्टेट हैं उनके एक तरीके से काफ़ी हद तक एग्जैक्टली कट ऑफ का अपन अनुमान लगाने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक आपको बने रहना है। तो यहाँ पर कट ऑफ में आपको पता पीईटी में पिछली बार 2022 में साढ़े सात गुना अभ्यर्थी पास किए गए थे वैकेंसीज के कैटेगरी वाइज। वैसे आपकी नोटिफिकेशन में विज्ञप्ति में आठ गुना का बोल रखा है, तो यहाँ पर मैं पिछले डाटा साढ़े सात गुना और आठ गुना दोनों को लेकर चल रहा हूँ। 2024 में कुल रिक्ति आपको पता है छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस है, जो पीईटी का आठ गुना करेंगे तो लगभग दो लाख नौ हज़ार एक सौ अड़सठ अभ्यर्थी पास होने वाले हैं। आपको पता है परीक्षा में जो उपस्थिति थी वो टोटल सैंतालीस लाख आवेदन में से पैंसठ फीसदी यानी तीस लाख के आसपास कैंडिडेट एग्जाम में बैठे थे। और फाइनल के लिए आपको पता है जब इसको थोड़ा कैलकुलेट करेंगे, वैसे ये ज़्यादा मायने नहीं रखता है, थोड़ा बहुत आपके दिमाग में होना चाहिए कि कितना कुछ कंपटीशन है SSC GD में, तो ये मोटे स्तर पर एक तरीके से अनुमान है, आइडिया है। तो फाइनल के लिए प्रतिपद प्रतिस्पर्धा आप करेंगे, भाग देंगे तीस पॉइंट पाँच में से ये पीईटी की पोस्ट का, तो एक सौ सत्रह कैंडिडेट आते हैं। नहीं, फाइनल में जब भाग देंगे छब्बीस हज़ार वैकेंसीज का तीस पॉइंट पाँच लाख में, तो एक सौ सत्रह कैंडिडेट में से एक कैंडिडेट सेलेक्ट किया जाएगा फाइनल। और पीईटी के लिए जब आप भाग देंगे दो लाख का लगभग तीस लाख में, तो पंद्रह अभ्यर्थी एक पोस्ट के लिए फाइट कर रहे हैं एक तरीके से। तो इस टाइप से यदि मैं फाइनल सक्सेस रेशियो देखूँ ना, सफलता की दर देखूँ, सक्सेस रेट देखूँ, तो यहाँ पर जीरो पॉइंट छियासी फीसदी है इन छब्बीस हज़ार वैकेंसीज और ये जो तीस लाख कैंडिडेट ने जो एग्ज़ाम दिया है उनका इस एग्ज़ाम में सफल होने की रेट है जीरो पॉइंट छियासी फीसदी। अब बात करते हैं मुद्दे की जो आप यहाँ पर वीडियो में जानने के लिए आए हो। वैसे आपको पता है इस वीडियो में मेल कैंडिडेट की मैं कट ऑफ पर फोकस करने वाला हूँ, फीमेल का जो डाटा है उसको एक अलग वीडियो में अपन बताएंगे। तो मेल कैंडिडेट की टोटल वैकेंसीज है तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस, फीमेल की दो हज़ार सात सौ निन्यानवे, कुल मिला के छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस है। बात करते हैं कट ऑफ को कौन से फैक्टर यहाँ पर प्रभावित करेंगे, तो ओवरऑल 2022 में 2024 से एक पॉइंट बानवे गुना ज़्यादा रिक्तियाँ थी। जैसे 2022 में पचास हज़ार रिक्तियाँ थी, और अब की बार छब्बीस हज़ार, तो लगभग एक पॉइंट बानवे गुणा है। लेकिन जब मेल कैंडिडेट के डाटा को टटोला गया तो वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिली 2022 में 0.45 गुना कम है वैकेंसी 2022 से 2024 में, यानी 2022 में 2024 से 2.20 गुना वैकेंसी ज़्यादा थी। विशेषकर जो हिंदी भाषी स्टेट है ना, उसमें मेल कैंडिडेट की जनरल डिस्ट्रिक्ट का ये कंडीशन है, और बाकी में दो पॉइंट बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा ही थी, दो से ज़्यादा ही थी, और काफ़ी ऐसे भी हिंदी भाषी के अलावा थे जिसमें थोड़ी बहुत कम भी थी वैकेंसीज। बाकी 2022 की वैकेंसीज हैं वो 2.20 गुना ज़्यादा थी, यानी डबल थी वैकेंसीज, डबल से भी थोड़ी ज़्यादा थी इन हिंदी भाषी स्टेट में जब डाटा को देखा गया यहाँ पर जनरल डिस्ट्रिक्ट का। और बता दूंगा मैं आपको टेबल में क्या कंडीशन है। अब यहाँ पर लॉजिकल बात करते हैं, उसके बाद डाटा भी देखेंगे जो रैंक मित्रा का है। जो ये डाटा है आपने देख लिया होगा, नहीं देखा तो इसका अपन और विश्लेषण करेंगे कि एग्जैक्टली जो सत्ताईस हज़ार कैंडिडेट के आंसर की का डाटा है वो क्या कहता है। जो कैंडिडेट ने आंसर की ऑनलाइन लॉगिन किया है, तो ये फेक पोल वाला डाटा नहीं है जो रैंक मित्रा ने कलेक्ट किया है, आपको पता ही है। तो उनका क्या कहता है, नॉर्मलाइजेशन का कितना कुछ इफेक्ट पड़ रहा है। एक और मार्क्स कैलकुलेटर जो रैंक गुरुजी है, मार्क मास्टर बोट है टेलीग्राम का, उनका डेटा भी अपन विश्लेषण करेंगे जो लगभग एक लाख दस हज़ार कैंडिडेट का डाटा है, उस डाटा में क्या बताया गया है। जब तक आप कमेंट सेक्शन बता रहे हो आपका कितना स्कोर हो रहा है, और उसके बाद अपन बात करेंगे। उससे पहले यदि आपको लगता है कि मेरा स्कोर थोड़ा कम जा रहा है, अभी भी मैं ओवरेज नहीं हुआ हूँ, मेरे पास पोटेंशियल है, नेक्स्ट 2025 की वैकेंसीज में तैयारी कर सकता हूँ, तो मैं क्या अपने आप में इंप्रूव कर सकता हूँ। तो इंप्रूव के लिए, अपने आप को परखने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट देने होंगे। उन मॉक टेस्ट का एनालिसिस करना होगा और गलतियों को, त्रुटियों को सुधार करते हुए, नोट करते हुए आप तैयारी करेंगे, टाइम मैनेजमेंट बेहतर करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, अभ्यास करेंगे, तो बिल्कुल शत प्रतिशत आपका सिलेक्शन निश्चित है। इस हेतु आप Testbook का Pass Pro है वो ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, जैसे SSC GD के प्रीवियस ईयर में जो चार ऑनलाइन एग्जाम हुए ना, उनके आप paper as a mock form यानी एग्जाम से पहले रियल एग्जाम्स का कितना अनुभव आपको मिल जाएगा, और उस अनुभव को लिए हुए आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर पाएंगे, टाइम मैनेजमेंट है वो अच्छा कर पाएंगे। तो अभी यहाँ पर ऑफर क्या है, तो टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करेंगे Testbook में तो सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, यानी आप ऐसा नहीं कि SSC GD के ही उसमें Testbook में दे पाएंगे। रेलवे का एग्जाम आया तो एक साल की वैलिडिटी में वो भी आपको मिल जाएगा उसी प्लान में, इसी के अंदर एक बार पास ले लिया। एसएससी, बैंकिंग, डिफेंस जितने भी इंडिया लेवल में एग्जाम्स होते हैं एक बार पास दे लिया, यानी एक साल की वैलिडिटी, जो कि यहाँ पर चार सौ उनतालीस में अभी डील चल रही है टीटीजी के कूपन कोड के बाद। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, डेमो वीडियो आप देख सकते हो किस प्रकार आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है और अपने आप को एनालिसिस, अपना आप विश्लेषण, स्व आकलन करते हुए बूस्ट करना है। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, डायरेक्टली मुद्दे पर चलते हैं। 2024 में कट ऑफ बढ़ने के कारण आपको पता है नेगेटिव मार्किंग पिछली बार 2022 में एक बटा चार थी, यानी जीरो पॉइंट पचास मार्क्स आपकी माइनस होते थे एक सवाल गलत होने पर। अब की बार जीरो पॉइंट पच्चीस मार्क्स हैं वो माइनस होंगे एक सवाल गलत होने पर, और करेक्ट होने पर एक सवाल दो मार्क्स आपको अवार्ड किए जाएंगे। तो एक बटा आठ नेगेटिव मार्किंग मान लें, इससे क्या प्रभाव पड़ा, सभी कैंडिडेट ने पूरे से पूरे सवाल अटेम्प्ट किए। मैंने आंसर की चेक किया है काफ़ी कैंडिडेट का, लगभग सौ कैंडिडेट की मैंने आंसर की देखी, तो उनमें क्या था, पूरे से पूरे सवाल अटेम्प्ट थे इनके, 80 में से 80 सवाल लगभग, किसी के उन्यासी अस्सी इस प्रकार अटेम्प्ट थे। तो इसका क्या असर हो रहा है, 80 में से कोई अभ्यर्थी मान लेते हैं जब एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग थी 2022 में, तो 80 में से वो कैंडिडेट हैं, यदि सवाल आ रहे थे अच्छा खासा था तो हद से हद वो 70 क्वेश्चन डर के मारे अटेम्प्ट कर रहा था, और अब की बार 10 ज़्यादा अटेम्प्ट कर दिया। अब मान लेते हैं उनको 70 आ रहे थे, 10 में उन्होंने तुक्का लगाया अब की बार, तो 10 के 10 तुक्के में से लगभग अब 10 तुक्का लगाएंगे, वैसे पाँच कभी काफ़ी कैंडिडेट 4-5 सही हो जाते हैं, मैं मान के चलता हूँ उन्होंने बिल्कुल ऐसे ही तुक्के मारे और उनके 3 सही हो गए, भाई 3 तो सही हो ही जाएंगे 10 में से, तो 3 सही हो गए 10 में से, तो तुक्के की बात करें 70 तो उन्होंने अटेम्प्ट जो आ रहे थे, अब 10 में उन्होंने तुक्का लगाया, 3 सही हो गए, तो 3 सही होने पर उनको कैसे कितने मार्क्स मिलेंगे, 6 मिलेंगे। आप कहेंगे 7 गलत भी हुए ना, तो बिल्कुल 7 गलत होने पर 7 गुणा जीरो पॉइंट पच्चीस आप करेंगे तो एक पॉइंट पचहत्तर मार्क्स आपके कम हो जाएंगे। इस प्रकार तुक्कों से आपका 4.25 मार्क्स, यानी यदि आप तुक्के लगाए, बहुत से कैंडिडेट लगाए, मैक्सिमम कैंडिडेट लगाए, तो 4.25 मार्क्स तो कट ऑफ में ऐसे ही बढ़ने वाले हैं इन तुक्कों से। एज ए अपन रफ कैलकुलेशन, इससे ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं, काफ़ी कैंडिडेट के 4-5 तुक्के सही हो जाते हैं, लेकिन सभी ने ऐसा नहीं कि बिल्कुल पूरे में से पूरे अटेम्प्ट किए और तुक्के भी लगे। तो ये इस प्रकार रेशियो निकल के आता है, 4.25 मार्क्स हैं वो कट ऑफ में बढ़ाएंगे ये तुक्के। अब आप कहेंगे कि पिछली बार मान लेते किसी कैंडिडेट ने 70 अटेम्प्ट किए थे 2022 में, क्या जरूरी कि 70 में से 70 करेक्ट हुए? बिल्कुल नहीं हुए होंगे। तो पिछली बार यदि 70 में से 70 करेक्ट नहीं हुए, क्योंकि अपन तुलना करेंगे 2022 की कट ऑफ की, इसकी, इसलिए मैं इसको साथ में लेकर चल रहा हूँ पॉइंट को, तो 70 में से 70 सही नहीं हुए तो मान लेते हैं उनके 8 सवाल गलत हो गए पिछली बार, 70 उन्होंने अटेम्प्ट किए डर के मारे और 8 उसमें भी गलत हो गए। अब 8 सवाल गलत होने पर उनके कितने मार्क्स कम होंगे? आप कहेंगे पिछली बार 0.50 नेगेटिव हो रहे थे, यानी कम हो रहे थे एक सवाल गलत होने पर, इस प्रकार 4 मार्क्स उनके कम हो जाएंगे। अब की बार, अब की बार ऐसा है नहीं कि वो पूरे 80 में से 80 अटेम्प्ट करें जिसमें 10 तुक्के वाले और 70 पूरे के पूरे सही, अब की बार भी नहीं, उन 70 में से मान लेते हैं कि 8 उनके अब की बार भी गलत हो जाएंगे, तो अब की बार 8 गलत होने पर 2 मार्क्स ही कम होंगे। क्यों? क्योंकि 0.25 से आप गुणा करेंगे अब की बार कम के लिए। तो आप कहेंगे यहाँ पर पिछली बार 4 मार्क्स कम हो रहे थे, अब की बार 2 ही मार्क्स कम हो रहे हैं, यानी अब की बार भी 2 मार्क्स का फायदा है, तो कट ऑफ में 2 मार्क्स और बढ़ जाएंगे 2022 से। ये बात कर रहा हूँ 2022 की जो कट ऑफ रही है पीईटी की, उनसे ये मार्क्स क्यों बढ़ेंगे, इसका कारण यहाँ पर ये बता रहा हूँ कि नेगेटिव मार्किंग का इफेक्ट एक तरीके से 4.25 प्लस 2 ये तो निश्चित है, यानी लगभग 6.25 मार्क्स तो आपके ऐसे ही बढ़ने वाले हैं नेगेटिव मार्किंग में, जो तुक्के वगैरह हैं या फिर पिछली बार कितने कुछ गलत हुए हैं, ये थोड़ा डाटा देखा तो ऐसा निकल के आया सामने। अब पेपर का लेवल मैंने चेक किया, जीके का लेवल मैंने देखा तो भाई प्रीवियस ईयर में थोड़ा स्टेटिक अच्छा पूछा गया था, अब की बार इतना अच्छा बेहतर ढंग से जीके का तो स्टेटिक नहीं था जैसे कि मैं एनालिसिस करता आ रहा हूँ। और आप मैथ्स और रीजनिंग का कमेंट सेक्शन में कल कैंडिडेट से पूछा भी था तो सभी कैंडिडेट ने कहा भाई पेपर का लेवल है वो ईजी। जैसे कैंडिडेट को मैंने जब उनको राय जानने की कोशिश की तो कैंडिडेट कमेंट देखिए 140 प्लस जिसके उस बार 115 थे, पिछली बार 115 थे ना, वो बंदा 140 करके आ रहा है। तो आप कहेंगे पढ़ाई मेहनत तो की होगी पिछली बार से, क्यों वैसे ही था थोड़ा ही था, तो ये भी एक ज़रूर पॉइंट है कि पिछली बार से मेहनत की है। तो 135 अब की बार कैंडिडेट ऐसा माहौल हो गया कि 135 से नीचे सुन ही नहीं रहे कि मेरे मार्क्स, बहुत से कैंडिडेट हैं आपस में कनेक्ट रहते हैं ना, कमेंट वगैरह देखते हैं, तो 135 प्लस ही सभी बता रहे हैं। तो उस बार ये आंकड़ा 125 था, यानी मैक्सिमम कैंडिडेट 125 बताते हैं, अब की बार 135 बता रहे हैं, यानी 10 मार्क्स यहाँ पर आपको सीधा दिख रहा है। जैसे एक कैंडिडेट ने कहा बहुत ईजी था पहले से, थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए, हार्ड होता तो पढ़ने वाले बच्चों का ही फायदा होता है, ईजी होने से जो नहीं पढ़ता है वो भी 50 क्वेश्चन सही कर दिया है। जैसे एक कैंडिडेट ने कहा कि अगर पिछली बार पैंसठ थे उनके 160 में से, अब की बार 120 है, तो मेहनत की उसी वजह से आया, लेकिन बिल्कुल पिछली बार ऐसे ही गया होगा। तो आप लोग खुद अंदाज़ा लगा दीजिए कितना जाएगा कट ऑफ इस बार। ये देखो इस बार पेपर तो थोड़ा ईजी था, लगभग 5 नंबर ज़्यादा आ रहे हैं सबकी। कट ऑफ का आइडिया तो तब लग सकता है जब नॉर्मलाइजेशन का पता चलेगा। अब नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट भी देखेंगे अपन। तो पेपर के लेवल को देखें ना तो कम से कम हम आप मान के चलेंगे 2022 से तो 3 मार्क्स तो ये पेपर का लेवल है ना, 3 मार्क्स तो बढ़ा ही देगा आपके कट ऑफ में। अब साथ में चल रहे 4.25 ये बढ़ गए, 2 ये बढ़ गए, 3 मार्क्स ये बढ़ गए। अब और कौन बढ़ाएगा, मेन चीज़ आएगी आपकी वैकेंसीज। पिछली बार 50,000 रिक्तियाँ थी, अब की बार 26,000 रिक्तियाँ हैं, तो उससे कितना फर्क पड़ेगा कट ऑफ पर। यानी 50,000 रिक्तियों में से यदि 25,000 कैंडिडेट कम कर दे पिछली बार वाले कट ऑफ में से, तो कितनी कट ऑफ और ऊपर जाएगी, कितने मार्क्स जा सकते हैं, उनको ऊपर वाले मार्क्स में अपन ऐड करेंगे। ऊपर कितने मार्क्स हो रहे हैं, चार पॉइंट पच्चीस प्लस दो, छः पॉइंट पच्चीस और तीन, तो नौ पॉइंट पच्चीस तो वैसे ही ऊपर हो रहे थे। अब और कौन से मार्क्स हैं, अब आपके वैकेंसीज के मार्क्स हैं। तो इसके लिए ये डाटा अपन देखते हैं। सबसे पहले तो रैंक मित्रा का जो सत्तासी हज़ार कैंडिडेट का डाटा है। अब नॉर्मलाइजेशन के बाद रैंक मित्रा का जो नॉर्मलाइजेशन वाला है ना, वो मैंने 2023 में सीजीएल का देखा था, तो लगभग एग्जैक्टली कुछ एक दो मार्क्स है ना नॉर्मलाइजेशन से कैंडिडेट के रियल मार्क्स कम आए थे, बाकी कुछ हद तक सही था सीजीएल का जैसे कि इनका देखा था। और रैंक आईक्यू, रैंक मित्रा इनका लगभग इक्वल सा रहता है नॉर्मलाइजेशन में, ज़्यादा अंतर नहीं रहता, और फाइनल में कुछ एक दो तीन मार्क्स है वो कम देखने को मिल सकते हैं। तो इस डाटा को जब देखेंगे आप, ये डाटा कह रहा है कि कैंडिडेट्स में 150 से 160 मार्क्स, अब ये रो मार्क्स की बात कर रहे हैं, जिनके 150 से 160 रो मार्क्स ऐसे 71 कैंडिडेट ही, लेकिन जब इनका नॉर्मलाइजेशन किया गया तो 150 से 160 के मध्य 9767 कैंडिडेट मिल गए। तो नॉर्मलाइजेशन से कितना कुछ असर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यानी काफ़ी कैंडिडेट के मार्क्स ज़्यादा बढ़े हैं, इसलिए तो वो इस दायरे में आ गए 9767। फिर इन्होंने कहा कि 140 से 150 तक नॉर्मलाइजेशन से पहले इक्कीस सौ निन्यानवे कैंडिडेट थी और अब 140 से 150 के मध्य बारह हज़ार छः सौ उनहत्तर कैंडिडेट। अब यहाँ पर आप थोड़ा घबराना मत कि भाई बारह हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार तो यही वैसे ही उससे ज़्यादा हो रहे, तब मेरे को क्या मिलेगा। अरे भाइयों, ये स्टेट वाइज एक स्टेट का कैंडिडेट है ना, वो दूसरे स्टेट में नहीं जा सकता, ये तो ओवरऑल है।
ये तो पैन इंडिया है, पूरे इंडिया में ये इतनी कुछ बात हो रही है, इसका पता थोड़ा ये किस स्टेट का कैंडिडेट है। जिस स्टेट में कम कट ऑफ जाती है ना वहाँ पर तो कम ही जाएगी, क्यों घबरा रहे हो। और बाकी ये सभी स्टेट का साथ में इंक्लूड है तो डाटा आपको ज़्यादा लग रहा है। बाकी जब कैटेगरी वाइज डाटा निकल के आता है ना तब एग्जैक्ट फिगर आती है। यहाँ से आपको मोटे तौर पर अंदाज़ा लग जाएगा कि मैक्सिमम कैंडिडेट यहाँ से, अभी ये डाटा तो सत्तासी हज़ार का है, आप कहेंगे कि लाख तीस लाख ने तो आपके परीक्षा दी है और सत्ताईस हज़ार का डाटा है। मैं मान के चलता हूँ जो ये सत्तासी हज़ार कैंडिडेट है ना, ये वो जागरूक कैंडिडेट हैं, सोशल मीडिया से और टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं टच में हैं, जो भी नोटिफिकेशन एसएससी वगैरह का आते हैं, यूट्यूब से कनेक्ट हैं, टेलीग्राम से कनेक्ट हैं। और अच्छी तैयारी वाले जो कैंडिडेट होता है ना वो कहीं ना कहीं टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ा रहता है और इस प्रकार अपना मार्क्स वगैरह चेक करने के लिए इन वेबसाइट का सहारा लेता है। और अब मैं मानता हूँ ये सत्तासी हज़ार है, ऐसे कैंडिडेट जो इंटेलिजेंस कैंडिडेट है वही तो देखता मार्क्स, जिनके मार्क्स उनको पहले से ही पता है, एग्जाम देते ही पता चल गया मेरा तो होगा नहीं, तो वो आंसर की भी चेक नहीं करता है। तो कहीं ना कहीं उन कैंडिडेट को लगता था कि कहीं सिलेक्शन हो जाएगा तो इन्होंने अपनी आंसर की चेक किए। तो यहाँ पर इस फॉर्म में जो भी आपको डाटा निकल रहा है ना वो एक तरीके से क्रीम वाले कैंडिडेट हैं, अच्छे वाले कैंडिडेट हैं, और तभी आपको ऊपर डाटा ज़्यादा लग रहा है। आप देख पा रहे हो कि 130 से 140, जैसे 125 से 130 के मध्य तो कैंडिडेट आ रहे हैं 4600, और 120 से 25 के मध्य तो ज़्यादा आने चाहिए, लेकिन यहाँ पर इससे कम आ रहे हैं, 4000 ही आ रहे हैं। ऐसा क्यों भाई? जैसे जैसे आप मार्क्स में नीचे आएंगे तो वहाँ पर डेंसिटी तो ज़्यादा होगी, कैंडिडेट का घनत्व तो ज़्यादा होगा, लेकिन इसमें उल्टा हो रहा है। इसका कारण ये है कि यहाँ पर जो ये वेबसाइट है ना, इन पर वही कैंडिडेट आंसर की देखता है जिनको लगता है कि उनके अच्छे मार्क्स है। तो अच्छे मार्क्स वाले ज़्यादा देख रहे हैं, कम मार्क्स वाले वैसे ही नहीं देख रहे हैं। तो ये कोई पूरा डाटा तो है नहीं, इसलिए यहाँ पर आपको घनत्व है वो कम दिख रहा है। बाकी कट ऑफ का जो कर्व रहता है ना वो ऐसे ज़्यादा रहता है, ऊपर कम कैंडिडेट नीचे ज़्यादा कैंडिडेट रहते हैं, लेकिन यहाँ पर उल्टा है क्योंकि जो कैंडिडेट मार्क्स देख रहे हैं ना वो होशियार वाले ही हैं, इंटेलिजेंस वाले ही हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें मैक्सिमम कैंडिडेट आ जाएंगे जिनके मार्क्स 125 हैं। यदि कुछ रह भी जाएंगे तो 2 से 3 गुना कैंडिडेट इसके अतिरिक्त, इसके अलावा नहीं रहेंगे। यानी मैं मान के चलता हूँ कि 125 से 130 वाले हद से हद कितने होंगे, 12 से 13 हज़ार ही होंगे और नहीं होंगे। कुछ अलग वेबसाइट पर देख रहे हैं तो उनको मान के चल रहा हूँ 2-3 तो वेबसाइट है, मान लेते हैं उन्हीं पर देख रहे हैं, 2-3 पे 4-4 हज़ार देख रहे हैं। बाकी एक कैंडिडेट सभी वेबसाइट पर अपना देख ही लेता है कि उनके नॉर्मलाइजेशन कितना है, तो कहीं ना कहीं उनका डाटा दोबारा आ जाता है। तो इसको आप 3 गुना और करेंगे ना तो हद से हद 15-16 हज़ार कैंडिडेट का डाटा यहाँ पर आ जाता है इतने मार्क्स में ऑल ओवरऑल इंडिया में। जो ये 5 मार्क्स का गैप है 125 से 130, 120 से 125, लेकिन फिर भी आप नहीं मानते हो कि और भी कैंडिडेट होंगे, 120 से ज़्यादा तो ज़्यादा कैंडिडेट होंगे 120 से 25 के मध्य। तो इसका मैं मान के चलता हूँ हद से हद अब कोई बचे हुए कैंडिडेट है ना वो 5 गुना ही होंगे जो इसके अतिरिक्त रह गए हैं, इससे ज़्यादा तो नहीं होंगे, यानी 20,000 कैंडिडेट होंगे। अब 20,000 कैंडिडेट में से आपको पता है ये 5 मार्क्स का है, तो एक मार्क्स में कितने कैंडिडेट आ रहे हैं, लगभग 4,000 कैंडिडेट, यानी एक मार्क्स के अंतराल में यहाँ पर 120 से 25 के मध्य 4,000 कैंडिडेट आ रहे हैं।
और 2022 की तुलना करें, 2022 से अब की बार कितनी वैकेंसीज कम है? 25,000 वैकेंसीज कम है। पिछली बार 50 थी, अब की बार लगभग 26, तो तकरीबन 25,000 आसपास वैकेंसीज कम आप मान के चल रहे हो। तो 2022 से कितनी कट ऑफ बढ़ सकती है उसका और मैं एक लॉजिक बता दूंगा। तो आप कहेंगे एक मार्क्स पर 4000 कैंडिडेट आ रहे हैं, दो मार्क्स पर 8000, इसी प्रकार छः मार्क्स पर जाएंगे तो लगभग ये कैंडिडेट बाहर हो जाएंगे। जैसे पिछली बार 120 कट ऑफ मान के चल रहे हैं ना, तो इन 120 में 50,000 कैंडिडेट कितने हैं? 50,000 मैं मान रहा हूँ ओवरऑल एक साथ। अब इन 50 में से 25 को उड़ाना है तो आप कहेंगे उड़ाने में स्टार्ट करते हैं 120 से 121 के मध्य यहाँ पर 4000 कैंडिडेट हैं, 121 से 122 के मध्य 4000 है। इस प्रकार आप उड़ाते चलेंगे तो हद से हद कट ऑफ चली जाएगी छः मार्क्स प्लस, कितनी? छः मार्क्स प्लस। तो छः मार्क्स का अंतर तो ये मिल रहा है आपको 2022 से 2024 की वैकेंसीज का। आप कहेंगे और थोड़ा अच्छा डाटा बताओ, इस पर हमको विश्वास नहीं हो रहा, आपने थोड़ा आइडिया ज़्यादा लगाया, अनुमान ज़्यादा लगाया, तो मैं अच्छा डाटा, लॉजिकल डाटा बताऊं, ऑथेंटिक डाटा, तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। 2022 में एक स्टेट है जिसमें पीईटी में 11,744 कैंडिडेट पास किए गए थे, यानी साढ़े सात गुना में 11,744। अब जब साढ़े सात गुना से ये आपका फाइनल कट ऑफ एक गुना में आया तो कट ऑफ हो गई एक सौ चौंतीस पॉइंट निन्यानवे। पहले थी पीईटी में 123 थी, तो यहाँ पर कितने मार्क्स कट ऑफ बढ़ी? तो मैंने देखा कि कट ऑफ बढ़ी ग्यारह पॉइंट सत्ताईस मार्क्स। तो ये साढ़े सात गुना थी, इनमें से जब एक गुना लाना पड़ा तो दस हज़ार एक सौ अठहत्तर कैंडिडेट को बाहर होना पड़ा था। ग्यारह हज़ार सात सौ चौवालीस में से एक गुना के लिए दस हज़ार एक सौ अठहत्तर कैंडिडेट बाहर हो गई। तो दस हज़ार एक सौ अठहत्तर कैंडिडेट बाहर होने में टोटल कितने कैंडिडेट थे? ग्यारह हज़ार सात सौ चौवालीस, यानी छियासी पॉइंट छः फीसदी कैंडिडेट कम हुए। कितने? छियासी पॉइंट छः फीसदी कैंडिडेट कम होने में कट ऑफ का अंतर कितना देखने को मिला? कट ऑफ का अंतर जो ऑफिशियल है वो ग्यारह पॉइंट सत्ताईस का देखने को मिला, यानी छियासी फीसदी कैंडिडेट को बाहर करने के लिए ग्यारह मार्क्स कट ऑफ है वो बढ़ानी पड़ी थी। तो अब की बार आपको पता है छब्बीस हज़ार बट्टा पचास हज़ार यानी बावन फीसदी अभ्यर्थी कम करने हैं इनको। कितने? बावन फीसदी अभ्यर्थी कम करने के लिए कट ऑफ कितनी बढ़ानी पड़ेगी? तो आप कहेंगे एक फीसदी कम करने के लिए ग्यारह बट्टा छियासी है, बावन के लिए आप बावन से गुणा करेंगे तो लगभग छः पॉइंट छः मार्क्स कट ऑफ बढ़ानी पड़ेगी। तो यहाँ से भी डाटा जो निकल के आ रहा है ना, जो प्रीवियस ईयर का थोड़ा अपन तुलना किया तो वो भी छः मार्क्स निकल के आ रहा है। तो कहीं ना कहीं छः मार्क्स तो कट ऑफ आपके ये बढ़ा देंगे, छः मार्क्स ये बढ़ा देंगे, और इसके ऊपर आप लेके चल रहे हो तीन मार्क्स इजी वाले, ठीक है, दो मार्क्स हैं और चार पॉइंट पच्चीस मार्क्स हैं, यानी छः पॉइंट पच्चीस ये और दो तीन मार्क्स आपके इजी वाले, यानी नौ पॉइंट पच्चीस, नौ पॉइंट पच्चीस प्लस छः, तो नौ पॉइंट पच्चीस प्लस छः पंद्रह पॉइंट पच्चीस है, इसको मैं पंद्रह मान के चल रहा हूँ। अब ये पंद्रह मार्क्स बढ़ेंगे तो आप कहेंगे ऐसे कैसे बढ़ाएंगे, परसेंटेज में बढ़ते हैं मार्क्स, तो तो परसेंटेज निकाल देते हैं। पंद्रह मार्क्स कितने होते हैं टोटल आपका पेपर एक सौ साठ का है, इसको परसेंटेज में बदला तो लगभग आपके नौ पॉइंट सैंतीस पॉइंट पाँच, ये नौ परसेंटेज के मार्क्स आपके बढ़ने ही वाले हैं।
अब आपको प्रीवियस ईयर 2022 का डाटा है। अब 2022 से अपन ने तुलना कर दी अच्छे ढंग से, वैकेंसीज को भी अपन ने कम कर दिया है, 2022 के पेपर की तुलना कर दी, लेवल को भी अपन ने मार्क्स प्लस कर दिए हैं और नेगेटिव मार्किंग को भी अपन प्लस करने पर नो परसेंटेज मार्क्स निकल के आ रहे हैं। अब ऐसा नहीं कि नो परसेंटेज प्रत्येक 2022 के प्रत्येक स्टेट के आप जो देखेंगे कट ऑफ उसमें नो परसेंटेज ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा, ऐसा नहीं आएगा। इसका भी कारण बताऊंगा साथ साथ। तो सबसे पहले तो आप कहेंगे ये कौन से मार्क्स, ये है नॉर्मलाइजेशन। अपन ने सारा डाटा देखा नॉर्मलाइजेशन का, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ रैंक मित्रा वगैरह के नॉर्मलाइजेशन प्रीवियस ईयर के जैसे मैं डाटा देख रहा हूँ रेलवे वगैरह का, वो सही निकल के आ रहा है, लगभग दो तीन मार्क्स कम जरूर रहते हैं। तो उस नॉर्मलाइजेशन के आधार पर आपकी नॉर्मलाइज्ड मार्क्स इतने हैं तो पीईटी में आपका सिलेक्शन है वो होने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो आप कहेंगे मेरे शिफ्ट में कितने मार्क्स बढ़ेंगे वो भी इस वीडियो में बात कर लेंगे अपन। तो सबसे पहले बात करते हैं हाईएस्ट 2022 में जो कट ऑफ गई थी उत्तर प्रदेश की पीईटी, जो कि साढ़े सात गुना अभ्यर्थी पास किए गए थे 2022 में पीईटी में साढ़े सात गुना, तो आपकी बार में साढ़े सात गुना बात करूं तो उत्तर प्रदेश में आपकी बार वैकेंसीज के साढ़े सात गुना। ये है दोस्तों कौन से कैंडिडेट, ये है male candidate general district, male candidate general district UR category की, सबसे पहले अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ 2022 में ये कट ऑफ थी 123.71 मार्क्स थी पीईटी की कट ऑफ, जिसमें साढ़े सात गुना अभ्यर्थी पास किए गए थे, यानी ग्यारह हज़ार सात सौ चौवालीस अभ्यर्थियों की ये कट ऑफ थी। अब की बार साढ़े सात गुना उत्तर प्रदेश में जो वैकेंसी है वो पाँच हज़ार तीन सौ बत्तीस है, यानी पिछली बार से पिछली बार से सात पॉइंट बीस गुना। अब की बार 2024 की वैकेंसीज को यदि मैं सात पॉइंट बीस गुना कर दूँ ना, सॉरी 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 दो पॉइंट बीस, दो पॉइंट बीस गुना कर दूँ ना, तो मेरे को मिल जाएगी पिछली बार 2022 की नंबर ऑफ वैकेंसीज। आप कहेंगे ये तो केवल एक स्टेट में, एक स्टेट में नहीं है, मैंने और भी इस काफ़ी स्टेट का डाटा देखा जब, तो यहाँ पर Haryana में भी ऐसा ही था, सात पॉइंट सात सौ तैंतालीस जो अब की बार वैकेंसीज है साढ़े सात गुना की, ये टोटल वैकेंसीज नहीं है, साढ़े सात गुना की, टोटल तो कम है, टोटल में यदि मैंने साढ़े सात गुना किया Haryana में, ये जनरल मेल कैंडिडेट की है, जनरल डिस्ट्रिक्ट की, ठीक है, तो उसमें यहाँ पर वो भी यूआर कैटेगरी की वैकेंसीज है, उसको आप 2.21 से गुणा करेंगे तो यही वैकेंसीज आएगी। Rajasthan में भी ऐसा ही सीन। तो मैंने काफ़ी स्टेट का देखा कि अब की बार जो 2024 में पीईटी की वैकेंसीज है उसको 2.21 से गुणा करूं तो पिछली बार वैकेंसीज आ रही, तो किस प्रकार अब की बार इन्होंने वैकेंसीज दी है, यानी 2.21 गुणा वाली वैकेंसीज एक तरीके से। अब आप कहेंगे प्रत्येक में ऐसा नहीं, मैक्सिमम स्टेट में यही 2.20 है, काफ़ी में 2.21 से गुणा हो रहा, काफ़ी में 2.36 से हो रहा, तो ये दो पॉइंट वाला खेल चल रहा है। तो ये एक तरीके से पिछले वाला क्रम यहाँ पर रिपीट हो रहा। कट ऑफ में भी कुछ ऐसा ही क्रम देखने को मिलेगा, क्योंकि वैकेंसीज में भी सेम क्रम है। ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज तीन गुना है और बाकी स्टेट में दो गुना, लगभग वही दो पॉइंट बीस, दो पॉइंट सोलह, दो पॉइंट इक्कीस इतने गुना वैकेंसीज हैं। दो हज़ार चौबीस की यदि गुणा करेंगे दो हज़ार बाईस की आ जाएगी। तो इस अकॉर्डिंग इससे ये पता चलता है कि कट ऑफ का क्रम लगभग वही रहने वाला, क्योंकि वैकेंसीज का भी ऑर्डर लगभग वही है।
अब आप कहेंगे हमको तो बताइए कट ऑफ तो आपको देखी रही है। उत्तर प्रदेश की कट ऑफ जब मैंने 9 गुणा की, 2022 की कट ऑफ को 9 गुणा किया यानी 109 गुणा कर दिया। 9 गुणा निकाल लेंगे ना, परसेंटेज निकालेंगे ना, 9 गुणा नहीं 9 परसेंटेज निकालेंगे ना, इसका 9 परसेंटेज प्लस है ना कट ऑफ, इसका 9 परसेंटेज यानी गुणा 109 बटा सौ। तो इस प्रकार मैंने फॉर्मूला अप्लाई किया प्रत्येक राज्य में, यानी 9 परसेंटेज प्लस यदि अपन कट ऑफ कर दें तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश की कट ऑफ आपको पीईटी की एक सौ चौंतीस पॉइंट पिचासी। अब आप कहेंगे ये एग्जैक्टली यही जाएगी, नहीं नहीं नहीं, ये प्रीवियस ईयर 2022 की तुलना करने पर ये डाटा आ रहा है, ये डाटा आ रहा है, ये कट ऑफ एग्जैक्टली ऐसे नहीं जाएगी, वेरी करेगी 2-3 मार्क्स ऊपर नीचे यहाँ से होगा ज़रूर। आप ऐसा नहीं कि एग्जैक्टली ये तो मैंने फॉर्मूले में अप्लाई किया तो ये फिगर निकल के आ रही है लगभग नौ परसेंटेज प्लस कट ऑफ जाने का मैंने आपको कारण बता दिया। अब यहाँ पर मैं आपको एक और आइडिया देता हूँ, वो आइडिया ये है कि 2022 की जब फाइनल कट ऑफ मैंने देखी तो वो भी डाटा एग्जैक्टली एक सौ चौंतीस पॉइंट यही इसी के आसपास है। नहीं 2024 की जो पीईटी की कट ऑफ जाएगी ना वो 2022 की लगभग फाइनल कट ऑफ के आसपास ही रहने वाली है। जब भी कट ऑफ आए तो उस पर हमें आप देख लेना तो आपको याद हो जाएगा कहीं ना कहीं जो हिंदी भाषी स्टेट है ना उसमें तो यही डाटा रहेगा, अदर में भी थोड़ी बहुत इनसे कम रहेगी, फाइनल से अदर में कम रह सकती है। तो 2022 की जो फाइनल कट ऑफ थी ना, पीईटी की कट ऑफ से 2022 की फाइनल कट ऑफ लगभग 11 मार्क्स प्लस थी, 10 मार्क्स प्लस थी, लेकिन ये तो बाद की बात है। तो ये पीईटी के बाद इतना अंतर आया था, तो ऐसा मत सोच लेना कि भाई इतने मार्क्स तो मेरे नहीं आएंगे तो क्यों पीईटी की तैयारी करूं। Delhi पुलिस में आपको पता ही होगा मैक्सिमम कैंडिडेट पीईटी में बाहर हो गए थे और जो गए नहीं थे कि प्रीवियस ईयर का डाटा देखा कि इतने मार्क्स ज़्यादा बढ़ जाती कट ऑफ और फिर पछताए कि भाई जाते तो अच्छा हो जाता, तैयारी थी उनकी फिजिकल की। तो I hope यदि आपकी पीईटी में हो रहा तो ज़रूर जाइए, कुछ नहीं मिलेगा तो आपको क्या मिलेगा, अनुभव मिलेगा, पता चलेगा क्या कुछ होता है। और फिर मेडिकल में एक गुणा में, मेडिकल में एक पॉइंट पचासी गुणा पास किए गए थे, वो डाटा अलग का है, बाद में देखेंगे। लेकिन एक साथ ये डाटा थोड़ा कंपाइल करने में काफ़ी मेहनत लगी है, एफर्ट के लिए लाइक कर देना। अब स्टेट वाइज अपन बात करते हैं। हिंदी भाषी स्टेट में पिछली बार उत्तर प्रदेश की सबसे हाईएस्ट कट ऑफ थी और उसके बाद Haryana की थी पिछली बार। तो Haryana की पिछली बार पीईटी की कट ऑफ एक सौ बाईस पॉइंट बत्तीस मार्क्स थी। तो Haryana का इस टाइप से अपन डाटा देखेंगे, एक सौ बाईस पॉइंट बत्तीस मार्क्स को नौ परसेंटेज प्लस करेंगे तो एक सौ तैंतीस पॉइंट तैंतीस के आसपास आपकी कट ऑफ है, वो वेरी करेगी, प्लस माइनस दो मार्क्स आप मान के चलेगा। और पिछली बार 2022 की फाइनल भी Haryana की 133 थी, तो फाइनल वाला डाटा यहाँ पर मैच कर जा रहा है, तो कहीं ना कहीं 2024 की पीईटी इज इक्वल टू 2022 की फाइनल कट ऑफ, क्योंकि वही आपका सिलेबस सेम है और वैकेंसीज भी उसी क्रम में है, इसलिए ये बराबर निकल के आ रहा फिगर। वैकेंसी यदि ऑर्डर में नहीं होती, कुछ स्टेट की ज़्यादा होती तो गड़बड़ हो जाता।
Rajasthan की बात करें तो Rajasthan में पिछली बार 122.28 थी पीईटी की साढ़े सात गुना में, अब की बार प्लस नौ परसेंटेज किया तो यहाँ पर 133.29 के आसपास डाटा आ रहा है। तो 133 के आसपास आपकी कट ऑफ लगभग ये इक्वल सी रहती है उत्तर प्रदेश, Haryana, Rajasthan. और अब 132 थी 2022 की फाइनल, ठीक है, 2022 की फाइनल 132 है, तो इससे प्लस माइनस दो मैंने कहा ना ऊपर नीचे हो सकता है। मध्य प्रदेश में भी वैकेंसीज अब की बार आप देखेंगे तो अट्ठारह सौ अट्ठानवे है, कितनी साढ़े सात गुना पीईटी के लिए वैकेंसीज है। पीईटी के लिए जनरल जो क्षेत्र, जनरल डिस्ट्रिक्ट है उसमें भी यूआर की है, ठीक है। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश की लगभग एक सौ उनतीस के आसपास वेरी करेगी और पिछली बार दो हज़ार बाईस की फाइनल भी एक सौ उनतीस है। bihar की बात करें तो bihar की अनरिजर्व की कट ऑफ 115 थी पिछली बार, उसका प्लस नौ परसेंटेज करेंगे तो 125 के आसपास आपकी कट ऑफ जा सकती है। और पिछली बार 126 थी फाइनल की bihar की, ये फाइनल की थी। और यहाँ पर आपको पीईटी की बता रहा हूँ, तो ये मत सोच लेना कि फाइनल के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब लास्ट में जब बहुत ज़्यादा ऊपर मार्क्स होते हैं ना उसमें घनत्व तो नहीं मिलता है, तो कट ऑफ आपको ज़्यादा बढ़ती हुई दिखती है। लेकिन आपको पीईटी मिस मत करना है, ज़रूर आप तैयारी करना होगा। कहीं ना कहीं क्या पता कट ऑफ ऐसे ऊपर नीचे हो जाए, क्योंकि इतने ज़्यादा आपकी कैटेगरी है, इतनी ज़्यादा आपके जनरल डिस्ट्रिक्ट हैं, बॉर्डर गार्ड डिस्ट्रिक्ट हैं, उसके बाद नक्सल डिस्ट्रिक्ट हैं, उसमें भी डिफेंस वाइज अलग अलग। ये जो कट ऑफ है ना, ये ये बीएसएफ की जाती है लगभग। किसकी जाती है? बीएसएफ की। सबसे कम कट ऑफ असम राइफल और बीएसएफ की रहती है। तो ये जो डाटा है ना, मैंने सबसे कौन से फोर्स का लिया है, सबसे कम का लिया है। अब ऐसा नहीं कि 118 ही गई है मध्य प्रदेश की, इससे ऐसे काफ़ी फोर्सेज हैं उनकी ज़्यादा गई, तो मिनिमम से मिनिमम है वो 118 गई है, ये डाटा है, ठीक है। bihar में वही 125 निकल के आ रहा है, 115 का आपने प्लस नौ किया तो 125 है, पिछली बार 126 थी। और Delhi की बात करें तो 2022 में 111 थी, अब की बार लगभग इसका प्लस नौ परसेंटेज करेंगे तो 121 के आसपास जा सकती है। पिछली बार फाइनल 122 थी bihar की, ये अपने Delhi की थी। अब बात करें Delhi के बाद Uttrakhand की, Uttrakhand में 110 थी पिछली बार पीईटी की, अब की बार प्लस नौ परसेंटेज लगभग 120 के आसपास जा रही है। पिछली बार देखिए Uttrakhand की 125 थी फाइनल। अब जैसे जैसे आप नीचे आएंगे, यानी स्कोर कम देखेंगे, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ कम देखेंगे, वैसे वैसे फाइनल कट ऑफ में अंतर ज़्यादा। जैसे कि शुरुआत में अंतर फाइनल कट ऑफ का पीईटी और फाइनल का जो अंतर देखने को मिला तो कुछ 10 11 था, लेकिन जैसे जैसे नीचे आ रहे तो ये अंतर 14 15 कम मार्क्स में अंतर बढ़ रहा है। तो यहाँ पर भी मैं मान के चल रहा हूँ 2022 की फाइनल कहीं आपकी कट ऑफ है आपकी बार रिपीट ना हो जाए, कहीं इसी टाइप से न चली जाए। तो ये जो डाटा है ये नौ परसेंटेज वाला ही आपको बता रहा हूँ। तो मैक्सिमम हिंदी भाषी स्टेट यहाँ से आपके कवर हो जाएंगे। हिमाचल प्रदेश की इस टाइप से आप बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश की आपके 105 में से यदि प्लस नौ है तो 115 के आसपास, लेकिन 121 के आसपास फाइनल थी, तो 115 से 21 के मध्य भी जा सकती है हिमाचल की। झारखंड की 114 और ये आपकी प्लस नौ परसेंटेज की तो, और पिछली बार फाइनल झारखंड 116 थी, तो इसके आसपास रहेगी। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ की ये आपके छियानवे हैं, तो अब छत्तीसगढ़ की ऐसा नहीं कि बिल्कुल नो बढ़ेगी, जैसे जैसे नीचे आते हैं ना आप तो कुछ ऐसे स्टेट आ जाते हैं जिसमें मैक्सिमम कैंडिडेट है, उनके मध्य गैप ज़्यादा रहता है मार्क्स का। जब मार्क्स का गैप ज़्यादा रहेगा ना कि एक मार्क्स अब कैंडिडेट को निकालना है यहाँ पर, क्यों?
भाई 2022 की पीईटी से जब मार्क्स बढ़ेंगे कैंडिडेट को निकालेंगे क्योंकि वैकेंसीज कम है, तो एक मार्क्स में जैसे अट्ठासी से नवासी मार्क्स आएंगे तो कितने कैंडिडेट निकलेंगे, फिर नवासी से नब्बे मार्क्स आएंगे तो कैंडिडेट यहाँ पर जो डेंसिटी है वो कम ज़्यादा हो जाती है, कैंडिडेट बहुत कम मिलते हैं। जैसे जैसे मार्क्स बढ़ाते हैं ना तो कैंडिडेट कम मिलते हैं, तो और ज़्यादा मार्क्स बढ़ाना पड़ता है उन कैंडिडेट को हटाने के लिए जो आपको आवश्यक कैंडिडेट है। मान लेते हैं कि आपको 200 कैंडिडेट हटाने थे और एक ही मार्क्स में 200 मिल गए, अट्ठासी से नवासी, तो कट ऑफ एक मार्क्स ही बढ़ेगी। लेकिन एक मार्क्स में मिलते नहीं है क्योंकि जैसे जैसे मार्क्स बढ़ेंगे वहाँ पर घनत्व है वो कम होता जाएगा। इंटेलिजेंस कैंडिडेट के मार्क्स है वो यानी बहुत कम रहते हैं, जो होशियार कैंडिडेट है नंबर्स डेंसिटी है वो बहुत कम रहती है। यानी एक मार्क्स के गैप में मान लेते हैं जब नीचे कट ऑफ रहती है ना, जैसे जिस काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनके मार्क्स 80 है, तो 80 से आप इक्यासी में जाएंगे ना तो कितने लगभग ऐसे भी अतिशयोक्ति नहीं होगी, तीस चालीस हज़ार कैंडिडेट मिल जाए अस्सी से इक्यासी में। लेकिन यही बात जब 120 से 121 में जाएंगे ना तो वही आपको बहुत कम कैंडिडेट मिलेंगे, दस बारह हज़ार। तो यही डेंसिटी रहती है, इस प्रकार की कट ऑफ की डेंसिटी रहती है। जैसे जैसे नीचे आएंगे तो बहुत सारे कैंडिडेट मिलेंगे। और अपन यहाँ पर प्रीवियस ईयर से ऊपर जा रहे हैं और ये जो स्टेट है ना इसमें इतनी डेंसिटी रहती नहीं है कैंडिडेट की, इतने इंटेलिजेंस कैंडिडेट रहते नहीं तैयारी करने वाले, इसलिए इनकी कट ऑफ ही कम जाती है और फिर बढ़ ज़्यादा जाती है, फिर बढ़ ज़्यादा जाती है। छत्तीसगढ़ में भी यही खेल है आपका लगभग। ये जो मैं डाटा देख पा सकते हो ये है आपके नौ परसेंटेज प्लस का सभी स्टेट का, यदि आपको आवश्यक है, क्योंकि इतने नंबर्स तो आपके मैक्सिमम कैंडिडेट का आ ही जाते हैं स्टेट को। जो कट ऑफ देखते हैं ना वो कैंडिडेट है हिंदी भाषी वाले। और ये जो आप डाटा देख पा रहे हो जनरल डिस्ट्रिक्ट है अनरिजर्व का, प्लस नौ परसेंटेज किया तो इन स्टेट की इतनी जाती है। लेकिन इससे यहाँ पर जो लग रहा है ना नीचे वाला जो फिगर आ रहा है, ऊपर वाले में तो लगभग एग्जैक्टली प्लस नौ परसेंटेज है, लेकिन ये जो स्टेट से बात करते हैं ना अपन महाराष्ट्र से नीचे मार्क्स कम है तो यहाँ से पिचासी से ऐसा नहीं तिरानवे बढ़ेगी, हो सकता है सौ के आसपास भी चली जाए। तो ये डाटा थोड़ा एग्जैक्टली नहीं रहता है, बाकी आप अपनी सुविधा के लिए देख सकते हो, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ यहाँ पर देखना चाहते हो। अब बात करते हैं अदर कैटेगरी की, वो था अनरिजर्व कैटेगरी की। इसी प्रकार 2024 की रिक्तियाँ यहाँ पर एसटी कैटेगरी की देखी जनरल डिस्ट्रिक्ट की तो 578 थी Rajasthan की, क्योंकि प्रीवियस ईयर 2022 में Rajasthan में हाईएस्ट कट ऑफ थी एसटी की, और 2022 में 1160 थी, ये साढ़े सात गुना की थी पीईटी के लिए, और 112 मार्क्स कट ऑफ गई थी Rajasthan के लिए। अब की बात यहाँ पर प्लस नौ परसेंटेज अपन करते हैं तो 122 के आसपास कट ऑफ जा सकती है, और 2022 की फाइनल भी कुछ 118 के आसपास थी। तो यही कुछ 122 118 के मध्य आपको वेरी करती हुई नजर आएगी Rajasthan में एसटी। Uttrakhand की बात करें तो अब की बार केवल साढ़े सात गुना करेंगे ना, पंद्रह वैकेंसीज है, काफ़ी कम है एसटी की, और पिछली बार कितनी थी, चालीस थी, तो वही आपके दो पॉइंट कुछ इक्कीस बाईस गुना आ रही है। अब यहाँ पर आपकी जो कट ऑफ 108 से अपन प्लस नौ करेंगे 117 जाएगी, लेकिन 2022 में फाइनल जो कट ऑफ थी 121 के आसपास, तो 117 से 121 के मध्य आपको Uttrakhand की देखने को मिल सकती है एसटी की।
उत्तर प्रदेश की बात करें एसटी की, तो उत्तर प्रदेश में एसटी का खेल ये है कि पिछली बार 103 थी, प्लस नौ पर 113 जा सकती है एक्सपेक्टेड, 113 के आसपास जाएगी, एग्जैक्टली बिल्कुल नहीं जाएगी। और आप देखेंगे फाइनल की भी 2022 की 113 थी, तो ये मैच कर रहा डाटा। bihar की देखेंगे तो अब की बार 60 कैंडिडेट हैं एसटी के, साढ़े सात गुणा में आपके रहेंगे 60 कैंडिडेट। और इन 60 कैंडिडेट पिछली बार 136 थी यही 2022 में, तो 103 कट ऑफ थी 2022 में पीईटी की bihar की। ये है मिनिमम बीएसएफ की, लगभग ये बीएसएफ की कट ऑफ है जो सबसे कम जाती है अदर डिफेंस के मुकाबले। और 2024 में एक्सपेक्टेड bihar की लगभग 112 के आसपास इस डाटा से निकल के आ रही है, प्लस नौ परसेंटेज करते हैं। लेकिन 2022 की जब मैंने फाइनल देखी तो 121 थी, तो यहाँ पर 112 से भी ज़्यादा जा सकती है यदि अपन फाइनल को कंसिडर करें, क्योंकि जैसे जैसे अपन कट ऑफ नीचे आते हैं ना उस केस में ये गैप नौ परसेंटेज का रहता नहीं है, यहाँ से ज़्यादा हो जाता है, दस ग्यारह परसेंटेज बढ़ जाता है ये गैप। जैसे जैसे नीचे आएंगे प्लस नौ के अपेक्षा अपन प्लस दस करना पड़ेगा, ग्यारह बारह तेरह ऐसे करना पड़ता है। लेकिन मैं यहाँ पर नौ ही लेके चल रहा हूँ प्रीवियस ईयर से, तो उसके अकॉर्डिंग आप फाइनल कट ऑफ से थोड़ा तुलना करेंगे तो आपको देख लेना कि फाइनल कट ऑफ कहीं ना कहीं मैच कर रही है, तो वही वैकेंसीज का क्रम भी इसी टाइप से है, तो फाइनल कट ऑफ का डाटा कहीं वैसा ना हो जाए कि पीटी के इक्वल हो जाए। bihar के बाद हिमाचल प्रदेश की देखेंगे तो 110 के आसपास प्लस नौ में आ रही है, लेकिन फाइनल का 116, तो इनके मध्य ही रहेगी। मध्य प्रदेश की बात करें तो चौरानवे आ रही है और फाइनल का 101 है, तो चौरानवे और 104 के मध्य रह सकती है मध्य प्रदेश की। Delhi की बात करें तो एसटी की अट्ठासी निकल के आ रही है, पिछली बार इक्यासी थी प्रीवियस ईयर का, और ये अट्ठानवे है फाइनल की, तो इनके मध्य रह सकती कुछ भी। ये नॉर्मलाइजेशन के बाद का है, आपको मैं बता दूं नॉर्मलाइजेशन में कितना कुछ फ़र्क पड़ेगा वो बात करेंगे अपन, जस्ट एसटी के बाद देख लेंगे या फिर लास्ट में देख लेंगे नॉर्मलाइजेशन में कितना कुछ अंतर आ सकता है। अब यहाँ पर झारखंड की बात करें तो ये प्लस नौ परसेंटेज पे तो अस्सी से अट्ठासी आ रही, लेकिन इससे ज़्यादा ही जाएगी, सौ के आसपास इनके मध्य ही रहेगी। तो जैसे जैसे नीचे आएंगे तो ये तो प्लस नौ का, लेकिन इससे ज़्यादा दस ग्यारह बारह, ये मैंने डाटा नहीं लिया है, विशेषकर हिंदी भाषी वाले कैंडिडेट हैं, ये तो कम मार्क्स वाले मैक्सिमम कैंडिडेट हो ही जाते हैं, यहाँ पर ज़्यादा टेंशन नहीं है। अब बात करते हैं ये एस टी के, आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर का डाटा और साथ में प्लस नौ किया मैंने। अब यहाँ पर एससी की बात करते हैं, 2024 में एससी की क्या कंडीशन है। एससी की उत्तर प्रदेश में सत्ताईस सौ अड़तीस वैकेंसीज है, साढ़े सात गुणा में, साढ़े सात में है एग्जैक्टली, इससे कम है भाई। छः हज़ार थी 2022 में, ठीक है, और 2022 में कट ऑफ गई थी एक सौ नौ पॉइंट तिरानवे। अब की बार लगभग 119 के आसपास जा सकती है प्लस नौ परसेंटेज में। पिछली बार उत्तर प्रदेश से एससी की फाइनल 123 थी, तो 119 से 123 के आसपास यहाँ पर भी डाटा निकल के आ रहा है। Haryana की बात करें, प्लस नौ करते हैं 105 का प्रीवियस ईयर से 2022 से, तो यहाँ से आपका Haryana से 115 के आसपास है, पिछली बार 118 थी फाइनल की, तो कुछ यही रहने वाली है। Delhi की बात करें तो Delhi की आपकी 114 के आसपास आ रहा डाटा, पिछली बार 115 था। Rajasthan में आप एससी देखेंगे तो 114 के पास आ रहा है और पिछली बार 116 थी एससी की फाइनल, ये फाइनल थी, बाकी पिछली बार पीईटी की 105 थी, ये पीईटी की है, ये फाइनल है भाई, बार बार बता रहा हूँ फाइनल है। ये अंतर है, कितना अंतर रहा।
madhyapradesh की बात करेंगे तो 713 रिक्तियां हैं एससी में साढ़े सात गुणा में, ठीक है, 2024 में साढ़े सात गुणा की पीईटी की बात कर रहे हैं अपन सारी। madhyapradesh में आपके प्लस नौ करने पर एक सौ तेरह पॉइंट चौंसठ अड़सठ के आसपास फिगर आ रहा है प्रीवियस ईयर 2022 की पीईटी की कट ऑफ से, जो फाइनल कट ऑफ के लगभग इक्वल सा है। इसी प्रकार Uttrakhand का आप देखेंगे एससी का, तो Uttrakhand में आपके लगभग निन्यानवे पॉइंट आ रहा प्लस नौ करने पर, पिछली बार इक्यानवे था पीईटी का, लेकिन फाइनल Uttrakhand का 112 था, तो निन्यानवे से 112 के मध्य हो सकता है डाटा। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वो भी प्लस नौ, क्योंकि नीचे मैंने कहा है ना प्लस नौ नहीं रहेगा, जैसे जैसे नीचे आते तो परसेंटेज में प्लस दस ग्यारह ऐसे हो जाता है। तो ये आपके हिमाचल प्रदेश में भी निन्यानवे से एक सौ सात के मध्य जा सकता है। bihar में भी एससी का अट्ठानवे से एक सौ चार के मध्य जा सकता है, पिछली बार पीईटी का नवासी था। तो ये था आपका एससी एसटी और अदर स्टेट के भी आप देख सकते हो जो कि काफ़ी नीचे आ चुके हैं कट ऑफ। अब यहाँ पर ओबीसी का आप इंतजार कर रहे थे तो ये ओबीसी का डाटा है। उत्तर प्रदेश में ओबीसी की जो साढ़े सात गुना की रिक्तियाँ है ना वो पैंतीस सौ दस है, जनरल डिस्ट्रिक्ट ओबीसी, ठीक है, ये जनरल डिस्ट्रिक्ट है सारा कुछ। कैंडिडेट पिछली बार 2021 में, ये सॉरी 22 में सतहत्तर सौ अट्ठाईस थे साढ़े सात गुना में, और कट ऑफ थी पिछली बार पीईटी की एक सौ इक्कीस से, और अब की बार प्लस नौ परसेंटेज करने पर एक सौ बत्तीस के आसपास कट ऑफ जा सकती है। ओबीसी और यूआर के लगभग इक्वल से एक दो मार्क्स रहता है। पिछली बार 133 थी आपकी फाइनल कट ऑफ, ठीक है, ये फाइनल की है, यानी 12 मार्क्स बढ़ी थी। तो यहाँ पर ये अब की बार पीईटी के लगभग फाइनल के आसपास ये डाटा मैच कर रहा है। Rajasthan के आप देखेंगे तो पीईटी की 119 थी पिछली बार ओबीसी की, और इस अकॉर्डिंग प्लस नौ करने पर 130 हो रही है, और फाइनल थी Rajasthan की ओबीसी की 131। madhyapradesh की बात करें, ये फाइनल अब की बार नहीं बता रहा हूँ, ये पिछली बार का डाटा है फाइनल का, अब की बार तो ये एक्सपेक्टेड है जो आपको रेड वाली सारी दिख रही है, ठीक है। madhyapradesh की है 127 के आसपास जा सकती है, पिछली बार 128 फाइनल थी और पीईटी की 117 थी। Haryana की बात करेंगे ओबीसी की, तो Haryana में आपको 435 वैकेंसीज है साढ़े सात गुना में, और 116 के आसपास पीईटी की पिछली बार थी 2022 में, अब की बार 127 के आसपास जा सकती है, और एक सौ उनतीस फाइनल थी पिछली बार 2022 में। bihar के 1830 अच्छी खासी पीईटी में आ जाती है वैकेंसीज। ओबीसी की 111 में प्लस नौ परसेंटेज करेंगे तो 121 के आसपास वेरी करेगी कट ऑफ, और 123 थी 2022 की फाइनल bihar की। ये मिनिमम से मिनिमम जिस भी आपके फोर्स की कट ऑफ गई है, डिफेंस की गई है, उसकी है जो बीएसएफ की है। इसी प्रकार Delhi का आप देखेंगे तो Delhi की कट ऑफ 101 से 110 जा सकती है प्लस नौ करने पर। आप याद रखिएगा Delhi की 2022 में फाइनल 118 थी, तो कहीं ना कहीं 110 से प्लस भी हो जाए तो आप कहेंगे कम बताया था, नहीं, नीचे नीचे आने पर आपको प्लस नौ से ज़्यादा ही करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं जब अंतर देखा गया पीईटी और फाइनल का प्रीवियस ईयर के डाटा का, तो वो बढ़ता अंतर था जैसे जैसे आप नीचे आ रहे तो, तो यहाँ पर भी ये अंतर देखने को मिल सकता है, क्योंकि वैकेंसीज कम हुई तो वैकेंसीज पे कैंडिडेट को कम करना पड़ेगा पचास हज़ार से, और कम करने पर ये अंतर है वो बढ़ रहा है जैसे जैसे अपन कम नीचे के स्कोर पे आ रहे हैं। तो यही आपको कुछ देखने को मिल सकता है फाइनल वाला डाटा इन स्टेट का भी। झारखंड की बात करें तो ओबीसी में 100 है, 9 करने पर 109 हो रहे, लेकिन फाइनल का 113 तो 109 से 113 के मध्य जा सकती है। Uttrakhand की आप बात करेंगे तो Uttrakhand में भी 106 के आसपास जाएगी, क्योंकि पिछली बार फाइनल में 114 थी, तो 106 से 114 के मध्य भी जा सकती है ये भी डाटा।
हिमाचल प्रदेश में आप बात करेंगे तो ये आपका 100 है अब की बार, प्लस नौ करने पर 100, लेकिन मैंने कहा नीचे आने पर इसकी और ही आपको देखना पड़ेगा 114 के आसपास हिमाचल प्रदेश की। तो ये आपकी हिंदी भाषी स्टेट ओबीसी के मैक्सिमम कवर होते हुए, बाकी आपको फाइनल कट ऑफ यहाँ पर मैं नहीं इंक्लूड कर रहा हूँ प्रीवियस ईयर की, ये वाला जो प्लस नौ करके ही बताया है, यानी ये जो कट ऑफ है इससे तो ज़्यादा ही रहने वाली है, रेड वाली आप देख पा रहे हो। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की, तो ईडब्ल्यूएस का डाटा क्या कहता है वो देखिएगा। ईडब्ल्यूएस का डाटा उत्तर प्रदेश में कहता है कि प्रीवियस ईयर 2022 में 24 में रिक्तियां हैं साढ़े सात गुणा में तेरह पॉइंट पाँच, और 2022 में कट ऑफ जो पीईटी की थी ना, पीईटी में अट्ठाईस सौ छप्पन कैंडिडेट थी और 120 मार्क्स के आसपास थी, तो ये वही आपके दो पॉइंट कुछ इक्कीस गुणा के आसपास है। अब यहाँ पर आपके 131 प्लस नौ परसेंटेज करने पर 131 पॉइंट कुछ आसपास कट ऑफ जा सकती है ईडब्ल्यूएस की जनरल डिस्ट्रिक्ट की। पिछली बार फाइनल ईडब्ल्यूएस की कितनी थी उत्तर प्रदेश की 133 थी, जो अब की बार पीईटी के लगभग इक्वल सी है। ये पीईटी 2022, ये फाइनल 2022, ये एक्सपेक्टेड 2024। अब Haryana की इसी प्रकार आप देखेंगे एक्सपेक्टेड 2024 129 के आसपास है और पिछली बार 130 थी, तो ये मैच कर रहा है। Rajasthan में अब की बार 121 के आसपास एक्सपेक्टेड है और पिछली बार 125 थी, तो ध्यान रखना इसका भी। मध्य प्रदेश की अब की बार 121 के आसपास एक्सपेक्टेड है। ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स हैं, तो आप काफ़ी कैंडिडेट किन किन कितने बढ़ेंगे तो अभी मैं बता दूंगा। 125 थी पिछली बार। bihar में 119 के आसपास वेरी कर सकती है, 109 से अपन प्लस नौ परसेंटेज करेंगे। पिछली बार 122 थी फाइनल, तो कहीं ना कहीं इनके मध्य भी जा सकती है। Uttrakhand की बात करें तो आपके 107 के आसपास, और पिछली बार 120 थी फाइनल Uttrakhand की, तो 107 और 120 के मध्य जैसे जैसे नीचे आएंगे तो ये फिगर प्लस नौ के अपेक्षा ज़्यादा होती जाएगी, तो 105 से आप ज़्यादा ही पाँच छः मार्क्स है वो मान के चलें चलेंगे। यहाँ पर पाँच छः सात मार्क्स है, जैसे जैसे आएंगे नीचे बढ़ाते जाएंगे। तो ये आपके ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ है, लगभग मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट स्टेट आपकी कवर हो जाते हैं यहाँ पर। बाकी आप देख सकते हो स्क्रॉल करके अदर स्टेट की भी प्रीवियस ईयर की क्या कट ऑफ थी, फोर्सेज वाइज यहाँ पर कट ऑफ है सभी की। नीचे एक्स सर्विसमैन भी आ गए, ठीक है। ये सारा मेल कैंडिडेट का डाटा आपके खत्म हो चुका है जनरल डिस्ट्रिक्ट का। अब आप कहेंगे बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का क्या हाल है, तो वो भी आपको लगे हाथ सीट टू में बताएं। उससे पहले थोड़ा नॉर्मलाइजेशन की तरफ देखेंगे, उसके बाद बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का मैं आपको थोड़ा आइडिया बता दूंगा। अब यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का जब खेल देखते हैं तो रैंक गुरुजी मार्क्स बोट्स जो मार्क्स मास्टर टेलीग्राम पर बोट है, इनका जो डाटा आया और रैंक मित्रा का डाटा आया, तो आप देखेंगे ये जो शिफ्ट है कि एवरेज मार्क्स आपको दे रखा है और कितने कैंडिडेट ने इनका जो रियल डाटा है आंसर की इनकी वेबसाइट पर चेक की है, तो ऑटोमेटिकली उन्होंने मार्क्स कैलकुलेट कर दिए जैसे आंसर की उन्होंने चेक की कैंडिडेट ने। तो तेईस फेब की जो यहाँ पर प्रथम सेकंड शिफ्ट है, तेईस फेब की सेकंड शिफ्ट है, ये सबसे टफ शिफ्ट ने इन्होंने इंगित की है, क्योंकि इनके एवरेज मार्क्स हैं सबसे लोएस्ट है, सबसे कम कैंडिडेट के एवरेज मार्क्स आ रहे हैं, यानी उन्नीस सौ नवासी कैंडिडेट इन्होंने फॉर्म भरा है। इन उन्नीस सौ नवासी कैंडिडेट ने अपनी आंसर की चेक की तो सभी कैंडिडेट का जब मार्क्स को एवरेज किया गया तो वो बहत्तर मार्क्स ही आ रहे हैं, यानी काफ़ी कम मार्क्स एवरेज मार्क्स आ रहे हैं। इसका मतलब क्या, शिफ्ट टफ थी। अब ये टफ शिफ्ट कितनी, आप कहेंगे बहत्तर बहत्तर, ये तो लगभग इक्वल सी टफ है, बहत्तर बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर, ज़्यादा अंतर नहीं है। तो यहाँ से बहत्तर से चौहत्तर है, ये ज़्यादा अंतर नहीं, तो ये वाली शिफ्ट में ऐसा नहीं कि इस शिफ्ट में बिल्कुल सबसे अधिक मार्क्स बढ़ेंगे और इनमें भी ऐसा नहीं कि जैसे इसमें दस बढ़ेंगे तो इसमें भी लगभग नौ आठ नौ दस ऐसे बढ़ जाएंगे। अब पिछली बार 2022 का डाटा देखा गया तो कहीं ना कहीं जो टफ शिफ्ट थी उनके कितने तेरह चौदह मार्क्स बढ़ रहे थे और मीडियम लेवल की थी तो उसके आठ दस हो रहे थे, और भी लोवेस्ट थी यानी सबसे ईजी थी उनमें काफ़ी के तो बढ़ भी नहीं रहे थे और काफ़ी के दो तीन चार ऐसे मार्क्स बढ़ रहे थे। तो यही डाटा आपकी बार भी रह सकता है। अब ज़्यादा अंतर नहीं है, यहाँ से यहाँ तक आप आएंगे लगभग ये शिफ्ट आप देख सकते हो, तो इसमें आपको लगभग दस से तेरह चौदह पंद्रह इतने मार्क्स तक बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं। और बाकी आपने ये जो वेबसाइट पर देखा है तो उससे आपको दो तीन मार्क्स कम मान के ही चलने हैं, जो मैंने सीजीएल वगैरह का देखा है डाटा उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। और बीच में आप आएंगे तो ऐसा नहीं कि बहुत लोवेस्ट चला जा रहा है, कट ऑफ बहुत हाईएस्ट, ऊपर आपने बहत्तर से शुरू की तो याद रखिएगा, और यहाँ पर लोवेस्ट आते आते आपके टोटल कितनी तिरपन शिफ्ट है ना, उन तिरपन में आपके बीस के आसपास आप आते आते सतहत्तर तक आ चुके हैं। तो यहाँ पर आपको ये कलर भी दिख रहा है, तो ये थोड़ी कम हो रही है, शिफ्ट है वो ईजी हो रही है। तो यहाँ से आपके मध्यम दर्जे की यानी बीच में जैसे ही आप आ जाते हो, ये आपके सोलह से लेकर यहाँ पर छब्बीस तक, ये अठहत्तर मार्क्स तक, ये आपके पिचहत्तर से अठहत्तर मार्क्स तक, तो इनके भी मार्क्स हैं वो बढ़ेंगे, हो सकता है आठ से दस के आसपास मार्क्स बढ़ते हुए इनको भी मिले। अब नीचे आप आएंगे जैसे कि अठहत्तर से नीचे आप जैसे ही आ जाते हो अस्सी बयासी तक, तो इनके भी पाँच सात मार्क्स हैं वो बढ़ सकते हैं। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर दो तीन चार मार्क्स या फिर बढ़े हुए न भी मिले और बहुत कम अटैम्प्ट किए तो माइनस भी मार्क्स, माइनस क्या कम होते हुए मार्क्स भी मिलेंगे। तो ये वाला आप देख पा रहे हो, इनके ज़्यादा मार्क्स नहीं बढ़ेंगे, जो लगभग अस्सी से ऊपर है ना इनके ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, एक दो तीन यहाँ पर इक्वल से मार्क्स रहने वाले हैं। और बाकी आपने देख ही लिया होगा नॉर्मलाइज स्कोर है आपकी शिफ्ट के अकॉर्डिंग वही डाटा है। ये एक लाख दस हज़ार कैंडिडेट का डाटा है और रैंक मित्रा का ये सत्तासी हज़ार कैंडिडेट का डाटा। तो मैंने शिफ्ट देखा तो लगभग वही शिफ्ट है जो एवरेज मार्क्स जिनके सबसे कम वाले हैं वही कहीं ना कहीं शिफ्ट रिपीट हो रही हैं जो टफ वाली शिफ्ट है। और मैंने इनमें जीके का पेपर भी देखा था कि ऐसा नहीं, मैंने सबसे ईजी शिफ्ट का जीके का पेपर देखा और सबसे टफ शिफ्ट का जीके का पेपर देखा, कुछ तीन चार सवाल में ऐसा था गैप मेरे को जीके में लगा, बाकी ज़्यादा गैप नहीं था। तो ऐसा भी नहीं है कि जो टफ शिफ्ट है उसमें जीके बहुत ज़्यादा टफ है और ईजी है उसमें जीके, मैंने जीके के देखा, बाकी मैथ्स रीजनिंग का आप बताएंगे। बाकी एक यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम ये है कि तीस मार्च जो सबसे री एग्जाम हुआ था ना उस पर भाई एवरेज मार्क्स इनके एक सौ सोलह आ रहे हैं। और अब कहेंगे आप कैंडिडेट भी कम है ना इधर, हाँ बिल्कुल कम कैंडिडेट, सात सौ तेरह कैंडिडेट ही है, लेकिन एक सौ सोलह मार्क्स काफ़ी होते हैं क्योंकि मौका मिल गया था काफ़ी कैंडिडेट को, पेपर का लेवल उनको पता चल गया था। और एक सौ तीन एवरेज मार्क्स एक सौ सोलह का होना ये कहीं ना कहीं गड़बड़ कर रहा है। और इस वाले डाटा में भी आप देखेंगे सबसे ईजी शिफ्ट तो वही है तीस मार्च वाली, इसमें भी एक सौ सात आ रहा है एवरेज मार्क्स, चौरासी से एक सौ सात, ये भी अंतर काफ़ी है। तो ये वाला एवरेज मार्क्स है ना, ये भाई कट ऑफ को बढ़ाएगा, कुछ न कुछ इनका करना पड़ेगा। बाकी नॉर्मलाइजेशन का खेल तो हो ही जाएगा, इनको मार्क्स माइनस भी देखने को मिल सकते हैं क्योंकि ये इतनी ईजी शिफ्ट दे दी तो भाई नॉर्मलाइजेशन का खेल यहाँ पर होगा।
और नंबर कम भी हो सकते हैं। अब जैसे आप बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का देख रहे हो, ये बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के अनरिजर्व की है। Rajasthan की पिछली बार बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की सबसे अधिक कट ऑफ थी, पिछली बार Rajasthan की कितनी थी, 96 कट ऑफ थी, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की सबसे अधिक थी। और इन 96 में यदि मैं प्लस नौ करता हूँ, वैसे नौ से ज़्यादा ही करना होगा, तो 105 आती Rajasthan की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की अनरिजर्व की, लेकिन इससे ज़्यादा जाएगी। जैसे जैसे ये मार्क्स कम होते हैं ना तो प्लस नौ रहता नहीं है, फिर वो ज़्यादा हो जाता है, तो वो लगभग फाइनल की ओर इंगित करें ना। पिछली बार Rajasthan की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की फाइनल गई थी आपकी 116, मिनिमम से मिनिमम बीएसएफ की फाइनल थी 116 थी, तो कहीं ना कहीं अब की बार भी ये डाटा आपको 115-16 के आसपास Rajasthan में देखने को मिल सकता है। तो फाइनल की ओर आपको देखना है, 2022 की फाइनल कट ऑफ देखनी है जो भी कैंडिडेट है, तो वहीं पर आपका डाटा मैच कर सकता है कट ऑफ का। उत्तर प्रदेश का भी आप देखेंगे प्लस नौ करने पर एक सौ चार आ रहा है, क्योंकि 96 थी 2022 में उत्तर प्रदेश की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की अनरिजर्व की, अब की बार प्लस नौ करने पर 104 आ रही है, लेकिन ये ज़्यादा रहेगी, 110 के आसपास जा, जा सकती है, ठीक है। bihar की बात करें तो bihar में वही बानवे मार्क्स थी पिछली बार पीईटी की और प्लस नौ करने पर 101 आ रही है, लेकिन फाइनल 112 थी bihar की, तो अब की बार भी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की यहीं पर 110 के आसपास जाएगी। Uttrakhand की बात करें तो Uttrakhand की 72 थी पीईटी की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के अनरिजर्व की और प्लस नौ करने पर उन्यासी है, लेकिन फाइनल 102 है, तो Uttrakhand की भी यही आसपास 100 के आसपास रह सकती है, ध्यान रखिएगा। क्योंकि ये जो डाटा है ना, बहत्तर मार्क्स से 102 होना यानी 30 मार्क्स कट ऑफ बढ़ जाना पीईटी से फाइनल में क्या बताता है, पीईटी से फाइनल में ये, ये इंगित करता है कि बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में कैंडिडेट का घनत्व बिल्कुल नहीं मिलता है, यानी अच्छे कैंडिडेट का घनत्व नहीं मिलता, तो कट ऑफ बढ़ा के कैंडिडेट को हटाना पड़ता है। साढ़े सात गुणा से जब एक गुणा पे आते हैं तो कैंडिडेट हटाए कहाँ पर, एक मार्क्स पर एक दो कैंडिडेट ही मिल रहे हैं, एक तरीके से ऐसा मैं बता रहा हूँ, वैसे एक दो से ज़्यादा ही मिलते हैं परसेंटेज की बात करें तो फिर ज़्यादा मार्क्स बढ़ाने पड़ेंगे और कैंडिडेट को निकालना पड़ता है वहाँ पर, इसलिए ज़्यादा चली जाती, बढ़ जाती है कट ऑफ यहाँ पर। तो ये भी अब की बार पचास हज़ार से पच्चीस हज़ार वैकेंसीज हुई है, तो पिछली बार की फाइनल की तरह अब की बार भी कुछ डाटा ऐसे रह सकता है। तो बाकी स्टेट वाले पिछली बार की फाइनल है मैं डाल दूंगा, अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बाकी आप bihar की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की एसटी की देखेंगे प्रीवियस ईयर की, तो ये तिरानवे थी, बानवे थी, और आपको फाइनल देखनी पड़ेगी कहीं ना कहीं। तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, तो फाइनल कट ऑफ आप देख सकते हो bihar की क्या गई है 2022 में, और उसके अनुसार आप थोड़ा अंदाज़ा लगाना कि उसके आसपास एक दो मार्क्स कम ही रहेगी। और ये पिछली बार का डाटा है बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का एससी कैंडिडेट का, ये पचहत्तर मार्क्स हैं, बहत्तर मार्क्स, ये पीईटी का डाटा है, ठीक है। और फाइनल आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पर मैंने साथ में शामिल नहीं किया है, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है। और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का ओबीसी का ये पिछली बार का डाटा है, आपकी बार प्लस नौ करे तो ऐसा होता है, लेकिन ऐसा होगा नहीं, थोड़ा ज़्यादा ही कर जाना पड़ेगा यहाँ पर एक सौ पाँच छः के आसपास। और फिर Rajasthan Uttar Pradesh का ये डाटा है पीईटी का 2022 का। इसी प्रकार ईडब्ल्यूएस का भी डाटा आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर का, ये आपका पीईटी सात पॉइंट पाँच दो हज़ार बाईस। नक्सल डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो पिछली बार bihar की नक्सल डिस्ट्रिक्ट की अनरिजर्व की 102 कट ऑफ थी पीईटी की साढ़े सात गुना और फाइनल की 119 गई थी, तो यहाँ पर फाइनल की ओर ध्यान देना आपकी बार। झारखंड की नक्सल डिस्ट्रिक्ट की अनरिजर्व की छियासी तो फाइनल की अट्ठानवे गई, तो ये जा सकती है आपकी बार भी ऐसी ही। तो कहीं ना कहीं जो एक निष्कर्ष निकल के आ रहा है इन सभी डाटा का कि पिछली बार 2022 की फाइनल कट ऑफ है, आपकी बार पीईटी की कट ऑफ के आसपास दिख सकती है आपको, विशेषकर जो हिंदी भाषी स्टेट है जिसमें कट ऑफ ज़्यादा जाती है उनमें, और जिसमें कट ऑफ कम जाती है तो वो डाटा भी देखने को मिल सकता है। बाकी आपका क्या कहना है, आपका कितना स्कोर है वो आप मेरे को टिप्पणी करके कमेंट बॉक्स में बताएंगे, और आपका नॉर्मलाइजेशन में कितना मार्क्स बढ़ रहा है वो बताएंगे। आपके अनुसार आपने यदि 2022 में पेपर दिया और 2022 का 2023 में हुआ था और 2024 का भी दिया है, पेपर का लेवल में कितना फ़र्क था, 2023 वाले पेपर जो आपने अटेम्प्ट किया उससे आपकी बार आपकी कितने मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, आपकी कितनी तैयारी ज़्यादा थी, ताकि एक अंदाज़ा लगे कि पेपर का लेवल में क्या यहाँ पर बात हुई है उसी के अकॉर्डिंग था डाटा या फिर नहीं था। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है इन डाटा को रिकॉर्ड करने की। कोई भी आपको लगता है कि ऐसे नहीं ऐसे होगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना, उनको भी आपको क्लैरिफाई करने की कोशिश करूँगा। और आप सभी कैंडिडेट हैं आने वाले 2025 SSC GD exam की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है ऑलरेडी नोटिफिकेशन में मेंशन कर रखा है कि 25 की विज्ञप्ति आने वाली जीडी की, तो आज से ही Testbook की Pass Pro आप TTGK कूपन कोड यूज़ करते हुए ज्वाइन कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रीवियस ईयर पेपर की प्रैक्टिस करनी है यहाँ पर, क्योंकि आंसर यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट सहित सारा डिटेल में मिल जाता है। 2024 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसकी आंसर की की पीडीएफ है, जीके की ऑल शिफ्ट की पीडीएफ है, वो टेलीग्राम पर डाल दी गई है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम चैनल को निश्चित रूप से ज्वाइन करना आपको। मिलते हैं ऐसे किसी नए अपडेट के साथ। Bye bye.